फरवरी और मार्च में आप nursery जा रहे हैं तो आपको पता होना चाहिए कि आपके लिए कौन सा पौधा लाना अभी सही रहेगा और कौन सा नहीं, क्योंकि इस टाइम आपको बहुत सारे पौधे ऐसी डल कंडीशन में नज़र आएँगे जिनकी बहुत सारी लीव्स गिर चुकी होंगी और कुछ प्लांट ऐसे होंगे जिनमें नीचे स्टेम भी ख़राब होने लगती हैं, क्योंकि जब ओस बहुत ज़्यादा पड़ती है, जैसे कि अभी ओस जा करके निकली है तो बहुत से प्लांट्स बहुत ख़राब कंडीशन में पहुँच जाते हैं और वो दोबारा से रिग्रो नहीं कर पाते हैं। तो इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ कि कौन कौन से प्लांट्स आपको नहीं लाने हैं बिल्कुल भी और कौन कौन से प्लांट्स आपको लाने हैं, यानी कि कौन कौन से प्लांट्स आप ला सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो और वन बाय वन मैं आपको बताने की कोशिश करूंगी। तो ये एक nursery विजिट मैंने किया है, देखिए काफ़ी बड़ी है इस तरीके से nursery. तो जब तो आप फरवरी मार्च में जब भी nursery विजिट करेंगे तो आपको जो सबसे पहले नजर आएंगे चमकते हुए से प्लांट और भरे हुए फूलों से, वो हमारे Winter Flowering Plant नजर आएंगे आपको। तो आपको ये देखना है कि आप बजट में गार्डनिंग करना चाहते हैं या फिर आप ऐसे प्लांट्स लाना चाहते हैं जो मई तक बहुत अच्छी हैवी ब्लूमिंग करें। तो देखिए इस तरीके से आपको विंटर प्लांट नजर आएंगे। तो यहाँ पे ये डैंथस था, डैंथस एक permanent plant है। अगर आप बाय करना चाहते हैं विंटर के कोई प्लांट जो आपके पास सालों साल चल जाए तो आप डैंथस को बाय कर सकते हैं। और अगर आप इसकी गर्मी में और थोड़ी सी बरसात के टाइम केयर करेंगे तो ये सालों साल बच जाता है। उसके बाद जो आप यहाँ सामने देख रहे हैं ये है Mexican heather और ये एक permanent plant है। इसकी लीव्स देखिए अब भी ऐसी हैं, तो आप इसको बाय कर सकते हैं। इसमें छोटे छोटे से पिंक कलर के फ्लावर आते हैं और प्राइस की बात करें तो ये आपको आराम से nursery पर तीस चालीस रुपये का मिल जाता है। उसके बाद आपको इस टाइम nursery पर रोजेस का कलेक्शन बहुत ज़्यादा देखने को मिलेगा। अगर आपको रोजेस बहुत पसंद है और आप चाहते हैं रोजेस को ऐड करना तो आप इस टाइम रोजेस को ऐड कर सकते हैं। इसकी दोनों ही वैरायटी देसी और इंग्लिश पर आपको ध्यान देखना है। देखिए जैसे मैं आपको ये रोज़ दिखा रही हूँ, ये रोज़ की एक स्टैम्प लगी हुई है, इसमें ऊपर लीव्स तो आ रही हैं बट ज़रूरी नहीं है कि इसके नीचे रूट्स डेवलप हो गई हैं। कई बार कटिंग जब हम रोज़ की लगाते हैं तो लीव्स आ जाती है पर रूट्स डेवलप नहीं हो पाती। तो आपको इस तरीके का रोज़ का प्लांट नहीं लेना है, आपको वही रोज़ लेना है जो कि बूसी हो और हेल्थी हो, यानी कि काफ़ी सारे इसमें ब्रांचेस निकली हों और फ्लावर बड्स वगैरह बन रही हो। तो इस तरीके से आप रोजेस के प्लांट बाय कर सकते हैं। आपको रोजेस में भी थोड़े से बार्गेनिंग करनी पड़ेगी क्योंकि रोजेस के प्लांट यहाँ पे भी बहुत सारी जगह 120 के हैं, बहुत सारी जगह 150 के हैं। तो आपको प्राइस लगाना है क्योंकि रोजेस के प्लांट 80 टू 100 जो सिंपल देसी रोज है वो हमारे इजीली मिल जाते हैं। तो यहाँ पे देखिए petunia है, petunia एक सीजनल प्लांट है। अगर आप चाहते हैं कि अगर मार्च में और मई, मार्च से मई तक कोई प्लांट बहुत हैवी ब्लूमिंग करे तो आप petunia को बाय कर सकते हैं, पर मई के बाद ये खराब हो जाते हैं क्योंकि petunia एक सीजनल प्लांट है। उसके बाद अगर आप विंटर के कुछ इस तरीके से प्लांट चाहते हैं जो कि बहुत हैवी ब्लूमिंग करें और सजावटी भी हैं, तो देखिए आप डैंथस भी हैं यहाँ पे, डैंथस में भी बहुत हैवी ब्लूमिंग होती है। तो डैंथस को आप इजीली बाय कर सकते हैं क्योंकि डैंथस में पूरे ईयर ब्लूमिंग होती रहती है। उसके बाद देखिए मैं यहाँ पे मैंने जो दिखाया है वो हमारा पेंजी का प्लांट, पेंजी को बटरफ्लाई प्लांट के नाम से भी जानते हैं। देखिए इसके फ्लावर्स देखने में काफ़ी खूबसूरत होते हैं, बट ये भी एक सीजनल प्लांट है। सीजनल का मतलब आप इसको लाएंगे तो ये मई तक सिर्फ ब्लूम करेगा, उसके बाद इसके फ्लावर्स सूख जाते हैं एंड प्लांट भी सूख जाता है। उसके बाद देखिए यहाँ पे ये डॉग फ्लावर है, डॉग फ्लावर यहाँ पे ये सीजनल प्लांट है।
इस टाइम मेरे टेरेस garden पे डॉग फ्लावर है, जिसमें बहुत हैवी ब्लूमिंग हो रही है। तो डॉग फ्लावर में भी इस टाइम बहुत हैवी ब्लूमिंग होती है, पर मई के बाद इसके प्लांट सूख जाते हैं। देखिए यहाँ पे सिंडेरिया है, इसमें भी बहुत अच्छी ब्लूमिंग होती है इस टाइम। जो winter plant होते हैं ना, उनके लिए जो स्प्रिंग टाइम होता है हमारे ये फरवरी, मार्च और अप्रैल का टाइम, इसमें बहुत हैवी ब्लूमिंग होती है, पर मई के बाद ये प्लांट खराब होने लगते हैं। अगर आप चाहते हैं कि कम पैसों में आप permanent plants आए या सालों साल चलने वाले प्लांट आए, तो आपको सीजनल प्लांट नहीं लेने हैं विंटर के। देखिए उसके बाद आपको कुछ इस तरीके के permanent plants नजर आएंगे जिसकी लीव्स पूरी तरीके से झड़ चुकी हों, तो, तो आपको ये प्लांट अभी नहीं लेने हैं। आप थोड़ा सा रुक जाएं और इन प्लांट को आप मार्च में अप्रैल में बाय कर सकते हैं। अगर आप चाहते हैं कोई लीफी प्लांट बाय करना या फ्लोरिंग प्लांट बाय करना जिनकी लीव्स पूरी तरीके से झड़ चुकी हैं। इसके बाद देखिए यहाँ पे हमारा mint है, यानी कि पुदीना। पुदीना को भी आप अभी बाय कर सकते हैं। इस टाइम nursery में मैंने दो nursery विजिट करी है, दोनों पे मुझे पुदीना देखने को मिला है। तो पुदीना को आप हैंगिंग बास्केट में भी लगा सकते हैं। एंड प्राइस की बात करें तो nursery पर ये आपको इजिली ट्वेंटी थर्टी रुपये में मिल जाएगा और इसको कटिंग से ग्रो करना बहुत आसान होता है। देखिए यहाँ पे भी Mexican heather है। Mexican heather में देखिए इस तरीके से पिंक कलर के छोटे छोटे से फ्लावर्स आते हैं जो कि देखने में काफ़ी खूबसूरत लगता है और ये एक झाड़ीनुमा प्लांट होता है। उसके बाद देखिए आप यहाँ पे ये euphorbia milii है, तो euphorbia milii को आप बाय कर सकते हैं। इसकी अगर सारी पत्तियां भी झड़ गई हैं तो भी आप बाय कर सकते हैं, क्योंकि ये एक permanent plant है और इसमें लीव्स का कोई इतना मैटर नहीं होता। अगर इसमें पत्तियां नहीं रहती तो भी इसमें फ्लावर्स आते हैं, क्योंकि अभी सर्दियों में इसकी सारी पत्तियां गिर जाती हैं और फिर भी इसमें बहुत हैवी ब्लूमिंग होती है, जिससे कि आप देख सकते हैं। एंड प्राइस की बात करें तो ये आपको आराम से सिक्सटी से हंड्रेड के बीच में मिल जाता है। तो आप euphorbia milii को भी बाय कर सकते हैं। उसके बाद देखिए यहाँ पे हमारा jade plant है। jade plant को हम लकी प्लांट भी मानते हैं और प्राइस की बात करें तो ये आपको सिक्सटी से हंड्रेड के बीच में इसका छोटा प्लांट बहुत इजीली मिल जाता है। तो इस प्लांट को भी आप बाय कर सकते हैं, क्योंकि इस टाइम अब इसमें बहुत अच्छी ग्रोथ होनी चालू हो गई है और और jade plant का ट्रेंड बढ़ता जा रहा है और इसे शुभ भी माना जाता है। तो आप इसे ज़रूर ऐड करें अपने garden में और इसको कटिंग से प्रोपेगेट करना बहुत आसान होता है। उसके बाद देखिए यहाँ पे ये रोजेज की वैरायटी है, ये है बटन रोज। बटन रोज में जो रोज का साइज होता है थोड़ा सा छोटा होता है, बट बंचेज में रोजेज आते हैं और देखने में जो कि काफ़ी खूबसूरत लगते हैं। तो इसमें आपको काफ़ी सारे कलर जैसे कि पिंक, रेड, वाइट ये कलर मिल जाते हैं। एंड प्राइस की बात करें तो यहाँ पे देखिए वन ट्वेंटी का बताया था, पर लास्ट ये नाइन्टी का दिया है। मैंने भी एक बाय कराया, तो आप इसको इस तरीके से बार्गेनिंग कर सकते हैं। देख सकते हैं इसकी छोटे छोटे से फ्लावर्स कितने खूबसूरत लगते हैं। और इस टाइम जो अगर आपको रोज़ ऐड करना है तो ज़रूर ऐड करें, क्योंकि इस टाइम रोज़ में बहुत अच्छी ग्रोथ होती है और, और फिर ये तीन चार महीने तक बहुत अच्छी ग्रोथ करते हैं। तो इस तरीके से आपके garden में जो रोजेज के प्लांट होते हैं वो स्टेबल हो जाते हैं ताकि जल्दी ख़राब नहीं हो। देखिए आपको डहलिया के प्लांट भी इस तरीके से नजर आएंगे। डहलिया को बल्ब से ग्रो किया जाता है और आपको देखिए फ्लावर बर्ड्स भी नजर आएंगी। डहलिया में जो फ्लावर बड बनी है कई बार वो अभी इस टाइम मार्च में और फरवरी में आप लेके आते हैं तो खिल भी जाती हैं और कई बार नहीं खिलती हैं। तो आप अगर चाहते हैं कि सीजनल प्लांट बाय करना चाहते हैं और पैसा वैसे एक तरीके से वेस्ट होगा, तो इस तरीके से आपको डहलिया का प्लांट नहीं बाय करना है, क्योंकि एक दो फ्लावर खिलने के बाद उसमें फ्लावर्स नहीं खिलेंगे। और देखिए यहाँ पे जो मैंने ये पीछे दिखा ये पेंसिल कैक्टस है जो कि देखने में काफ़ी खूबसूरत लगता है, तो इसको भी आप बाय कर सकते हैं। यहाँ पे ये एक ड्रेसनिया की वैरायटी है और यहाँ पे देखिए ये calendula है। calendula भी एक सीजनल प्लांट है और इसमें मई तक ब्लूमिंग होने वाली है। इसके बाद ये प्लांट खराब हो जाने वाला है और ये भी आपको बीस तीस रुपये में nursery पर इजीली मिल जाएगा।
पर इस टाइम आपको इसमें बहुत हैवी ब्लूमिंग देखने को मिलेगी और मई में इसकी सीड्स बनने लगते हैं। तो अगर आप कोई हैवी ब्लूमिंग वाला प्लांट चाहते हैं तो मई तक इसमें भी बहुत हैवी ब्लूमिंग होती है तो इस तरीके से आप इसको भी बाय कर सकते हैं, पर ये एक तरीके से ख़राब हो जाएगा मई के बाद। उसके बाद देखिए नेक्स्ट यहाँ पे भी रोजेस के प्लांट है। तो मतलब nursery पे इस टाइम आपको रोजेज का कलेक्शन बहुत अच्छा देखने को मिलेगा। यहाँ पे देखिए व्हाइट रोज है तो जो भी कलर आपको पसंद है आप रोजेज के बाय कर सकते हैं। और सभी के प्राइस देखिए यहाँ पे कुछ की एटी हैं और कुछ की वन ट्वेंटी हैं और वन फिफ्टी भी हैं तो जो थोड़े से कॉस्टली हैं आपको उनकी बार्गेनिंग करनी है। तो यहाँ पे मैं आपको दिखा रही हूँ कि देखिए इस तरीके से प्लांट अगर हेल्थी है तभी आपको प्लांट बाय करना है और देख सकते हैं काफ़ी अच्छी कंडीशन में इस टाइम आपको रोजेज देखने को मिलेंगे। उसके बाद देखिए यहाँ पे मोगरा के प्लांट है। अगर मोगरा के प्लांट की देखिए कुछ इस तरीके से अच्छी कंडीशन है तो आप इनको बाय कर सकते हैं और अगर लीव्स पूरी तरीके से झड़ चुकी हैं तो आप इनको बाय मत करिएगा क्योंकि कई बार एक्सपीरियंस नहीं होता तो प्लांट लाने के बाद हमसे ग्रो नहीं हो पाते अच्छे से। तो आप अगर देखिए आपको लेने हैं तो आप थोड़ा सा रुक जाएँ और उसके बाद लें। तो इस तरीके से देखिए यहाँ पे क्रोटॉन है और बहुत सारे आपको इंडोर प्लांट की कंडीशन थोड़ी सी डल नजर आएगी तो वो आपको बाय नहीं करने हैं। आप उनको मार्च में बाय कर सकते हैं या फिर अप्रैल में। देखिए कॉलेज के प्लांट आप बाय कर सकते हैं क्योंकि कॉलेज में अब ग्रोथ होनी चालू हो गई है और इस तरीके से कॉलेज की अगर न्यू कटिंग लगी हुई है और उनमें कंडीशन अच्छी है तो कॉलेज को आप बाय कर सकते हैं। कॉलेज एक permanent plant है और इसमें काफ़ी सारे कलर्स आपको देखने को मिल जाते हैं। एंड प्राइस की बात करें तो ये आपको nursery पर बीस तीस रुपये में इजीली मिल जाता है और देख सकते हैं कितने सारे प्लांट्स यहाँ पे कॉलेज के अभी कटिंग से लगाए गए हैं। एंड कलर आपके सामने है, देखिए कलर्स कितने खूबसूरत लगते हैं और ये एक ऐसा प्लांट होता है जो फूलों की कमी आपको अपने garden में नहीं होने देगा। यहाँ पे भी jade plant दोबारा से रखे हुए हैं। तो jade plant इस टाइम nursery पे आपको देखने को काफ़ी ज़्यादा मिलेंगे क्योंकि इसकी डिमांड बहुत ज़्यादा है और देखने में भी ये काफ़ी खूबसूरत लगते हैं। उसके बाद देखिए यहाँ पे अल्टरनेंथ्रा के प्लांट आपको इस तरीके से नजर आएंगे। इंटर अल्टरनेंथ्रा में भी इस टाइम अब ग्रोथ दोबारा से होने लग गई है क्योंकि ये भी थोड़ा सा डोमिनेंट हो जाता है जब कोहरा बहुत ज़्यादा पड़ता है। तो इसको भी आप अब बाय कर सकते हैं क्योंकि इसकी कंडीशन अब सुधरने लगी है और इसको कटिंग से प्रोपोगेट करना बहुत आसान होता है। एंड प्राइस की बात करते हैं बीस तीस रुपये में आपको इजीली मिल जाएगा। और देख सकते हैं ये nursery काफ़ी बड़ी है। उसके बाद अगर आपको हाइब्रिड hibiscus बाय करना है, hibiscus अगर आप देसी बाय करेंगे तो उनकी सारी पत्तियां लगभग झड़ चुकी होंगी, तो उनके लिए आप थोड़ा सा रुक जाएं क्योंकि जो देसी hibiscus होते हैं वो आपको तीस चालीस रुपये में इजीली मिल जाते हैं। पर आप अभी हाइब्रिड hibiscus बाय कर सकते हैं क्योंकि वो पूरे साल।